2024 विधानसभा चुनाव का समय जैसे जैसे नजदीक आ रहा है, सभी पार्टियां अपनी अपनी तैयारी को लेकर एक्टिव मोड में नजर आ रही है। इसी कड़ी में राष्ट्रीय समानता दल के झारखंड प्रदेश अध्यक्ष कुमुद कुशवाहा भी raftaar media से जुड़े और अपने राजनीतिक मुद्दों को साझा किया।
लोकसभा चुनाव के बाद अब सभी पार्टियां विधानसभा के चुनाव में तैयारी में लग चुकी है। चूँकि मैं बता दूं कि झारखंड में 2024 विधानसभा चुनाव दो से तीन महीना के अंदर होने वाली है और इस दो से तीन महीना के अंदर पार्टियां अपनी ताकत लगा दी है, जोर पकड़ ली। हमारे साथ राष्ट्रीय समानता दल के प्रदेश झारखंड प्रदेश अध्यक्ष कुमुद कुशवाहा जी है, उनसे मैं बातें करूंगा राजनीति के वो तमाम मुद्दे जो झारखंड में अभी घटित हो रही है। ये बताइए कि विधानसभा का चुनाव 2024 में होने वाली है, सभी पार्टियां अपनी ताकत लगा रही है, आप इस बार क्या उन पार्टियों से अलग करेंगे?
ऐसा है कि राष्ट्रीय समानता दल लोकसभा चुनाव के बाद विधानसभा झारखंड के लिए चुनाव की तैयारी में लग चुका है। हम लोग इस बार पूरे विधानसभा में 50 सीटों पर चुनाव राष्ट्रीय समानता दल लड़ेगा और मजबूती से लड़ेगा। रह गई बाकी जितनी भी पार्टियां हैं, झारखंड की जनता सभी को देख चुका है। जितनी भी पार्टियां हैं, चाहे यूपीए की गठबंधन की सरकार हो, चाहे एनडीए की गठबंधन की सरकार हो, सभी ने झारखंड को लूटने का काम किया है, चूसने का काम किया है, लोगों को बेरोजगार करने का काम किया है, जल जंगल जमीन खदानों को लूटने की व्यवस्था बना के रख दिया है। झारखंड प्रदेश में सिर्फ लूटने की जो योजनाएं हैं, इस पे ताला यदि कोई लगाएगा तो राष्ट्रीय समानता दल लगाएगा। और इस मुद्दे के साथ हमारी जो लड़ाई है, आर्थिक आज़ादी की लड़ाई, मतदाता पेंशन की लड़ाई, एक समान अनिवार्य शिक्षा की लड़ाई, इन मुद्दों के साथ बेरोजगारी कैसे दूर हो, गांव से पलायन कैसे बंद हो, खनिज संपदा होते हुए भी झारखंड के लोग जो गरीब हैं उनकी गरीबी कैसे मजबूत हो, इन सभी मुद्दों के साथ राष्ट्रीय समानता दल मजबूती के साथ चुनाव के मैदान में अपना तैयारी कर रहा है।
एक बहुत बड़ा सवाल है, चूंकि गठबंधन में सरकार चल रही है और जिस तरीके के जो यहाँ पे योजनाएं लागू हो रही है, अभी झारखंड के सीएम मैया योजना लागू की जो महिलाओं को हर महीना एक हज़ार रुपया देने की बातें कर रही है, इसे आप किस तरीके से देख रही है? चुनावी की तैयारी है या महिलाओं को अपनी ओर आकर्षित करने की चीज़ है?
देखिए, ये झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस का छलावा है। आज इस झारखंड प्रदेश में जिस महिला के तन पे वस्त्र नहीं हो, आज भी लोग पानी पीने के लिए गंदे नाली का पानी पीने पर विवश हो, उस महिला के लिए हेमंत सरकार ने एक हज़ार मैया योजना के नाम पर इन लोग एक योजना लाया है। यह बिल्कुल लूटने की व्यवस्था है। आज की महिला कैसे सुदृढ़ हो, झारखंड की महिलाओं में बहुत पोटेंशियल है, बहुत ऊर्जावान यहाँ के महिलाएं हैं, बहुत मेहनती होती हैं। महिला कैसे आगे निकले इस पर विचार करना चाहिए, चाहे खेल की दुनिया में हो, फिल्म के फिल्मी जगत में हो, और तमाम ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें महिला कैसे आत्मनिर्भर बने, इस पर मंथन होना चाहिए कि नहीं कि मैया योजना लाकर एक झुंझुना पकड़ाकर और वोट बैंक की राजनीति होनी चाहिए। ये इसका मैं विरोध करता हूँ। और यदि व्यवस्था करनी है तो मतदाता पेंशन का समर्थन करे हेमंत सरकार, प्रत्येक मतदाता को पाँच हजार रुपया दे के गरीबी की निचली रेखा तय करने का काम करे हेमंत सरकार। राष्ट्रीय समानता दल उसके साथ रहेगा। यदि ऐसी व्यवस्था नहीं होती है तो राष्ट्रीय समानता दल जो लूटने वाली जितनी भी योजनाएं हेमंत सरकार लेके आई है इसको विरोध करेगा।
झारखंड में अगर द्रोणाचार्य के रूप में देखा जाता है राजनीतिक के सेक्टर में, अगर वो अभी नीतीश कुमार की पार्टी में ज्वाइन किए हैं, उन जैसे मान के चलिए वो बहुत अहम रोल निका निभाते हैं यहाँ पे झारखंड में, तो उसको सरयू राय को आप कैसे देख रहे हैं? क्या उससे झारखंड में जेडीयू को फायदा होगी?
ऐसा है कि सरजू राय जी स्वार्थ के लालच में जनता दल यू को ज्वाइन किए हैं और ये कोई चाणक्य नहीं, कोई द्रोणाचार्य नहीं है, ये सिर्फ जो है जनप्रतिनिधियों को और झारखंड के जनता को कैसे परेशान किया जाए इसकी इनके पास व्यवस्था है। इनके पास कोई रोड मैप नहीं है, किसी तरह का अपने क्षेत्र में क्या विकास होगा इसकी कोई इनकी प्लानिंग नहीं है। सिर्फ और सिर्फ कैसे विधायक बने और विधायक बन के यहाँ की जो जनप्रतिनिधि हैं कैसे उनको बदनाम करे, सिर्फ इनका ये काम है। बाकी जदयू में शामिल हुए उससे कोई अंतर नहीं पड़ने वाला है। लाख यहाँ परसेंट जदयू की स्थिति आज ऐसी है, जो बिहार में जो स्थिति है उससे बुरा स्थिति यहाँ है। इसलिए सरजू राय जिस पार्टी में चला जाए, जो पार्टी बना ले, झारखंड की जनता उनको देख चुकी है।
अगर भारतीय जनता की बात करते हैं पार्टी की, तो अभी लगातार शिवराम शिवराज चौहान हो गए या हेमंत विश्वकर्मा हो गए, ऐसे दिग्गज लगातार दौरा कर रहे हैं। अभी फिर दौरा पे है हेमंता जी, क्या वो घुसपैठ वाले जो मामला चल रहे हैं झारखंड में, ये क्या वोट बैंक का काम आएगा बीजेपी को?
ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी दूध की धुलोही पार्टी नहीं है। इन्होंने इस देश में ऐसी घिनौनी राजनीति किया है, हिंदू मुसलमान के नाम पर लड़ाने की जो व्यवस्था इसको बंद कर दें। देखिए, घुसपैठी एक बहुत अहम मुद्दा है, इसका आवाज़ उठना चाहिए, इसकी व्यवस्था होनी चाहिए। घुसपैठिया देश के अंदर नहीं घुसे। आज जो बांग्लादेश के लोग जो दुमका एरिया से लेकर तमाम बंगाल में बहुत सारे ऐसे जगहों पर बाहर के लोग, खासकर मुस्लिम लोग, मैं किसी मुस्लिम पर टारगेट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जो घुसपैठिया लोग हैं चाहे जो भी हो, उस पर प्रतिबंध लगना चाहिए। और इस पर विशेष रूप से इसका एक टास्क फोर्स गठन करके और इस पर पाबंदी लगानी चाहिए। और जो घुसपैठिया जो झारखंड के अंदर घुसे हुए हैं, इनको कैसे भगाना है, इसकी व्यवस्था चाहे हेमंत सरकार हो या भारतीय जनता पार्टी की सरकार पहले भी थी, उस समय भी लोग घुसपैठ किए थे, आज भी लोग घुसपैठ किए हैं, इस पर गंभीरता से चिंतन मंथन होना।
राष्ट्रीय राष्ट्र राष्ट्रीय समानता दल इसके लिए क्या चाहती है?
राष्ट्रीय समानता दल इस बात का पुरजोर मांग करती है सरकार से, चाहे केंद्र सरकार हो या झारखंड सरकार हो, जो घुसपैठिया है उसको झारखंड से भगाने का काम करें।
तो अभी आप सुन रहे थे कि राष्ट्रीय समानता दल के झारखंड प्रदेश प्रभारी कुमुद कुशवाहा जी थे, बेबाक होके राजनीतिक झारखंड की राजनीतिक बेबाक होके वो बातें की और अब 50 सीटों पे चुनाव लड़ेंगे झारखंड विधानसभा में अपने सहयोगी दीपक के साथ शंकर ठाकुर, raftaar media के लिए।